अभी आप गानों पे बात कर रहे थे, मेरा सवाल गानों पे ही है। पिछले आ, कुछ दिनों पहले हमारे Newsroom में आ, मलकीत सिंह आए थे, सिंगर मलकीत सिंह।
अच्छा,
उन्होंने जो गाने रीमिक्स होते हैं बॉलीवुड के पुराने गानों को रीमिक्स किया जाता है, उन पर बात की। उन्होंने कहा कि आजकल के जो राइटर हैं, जो गानों को रीमिक्स करते हैं, दोबारा से बनाते हैं, वो मेहनत नहीं करते, इसलिए गाने चलते नहीं। टी सीरीज़ ने पिछले दिनों बहुत सारे पुराने गानों को नया बनाया है, रीमिक्स किया है। आप भी बहुत सारे गानों से ऐसे जुड़े रहे, आपका क्या टेक है इस पे?
मलकीत सिंह ने मेरे बारे में नहीं बोला था।
हाँ, आपके बारे में नहीं बोला था, मगर वो रीमिक्स गानों पे बात कर रहे थे। आपने भी बहुत सारे गाने रीमिक्स किए हैं, तो मैं आपका टेक जानना चाहती हूँ कि क्या।
एक तो आपका सवाल बहुत अच्छा है और सचमुच जो आपको ये टैग मिला हुआ है ना कि आप सही सवाल पूछती हैं, आप वाकई अच्छे सवाल पूछती हैं। ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिस पे अगर मैं बोलूँगा तो शायद बहुत सारा कोहरा जो इस मुद्दे पे है वो हटेगा। पहली बात तो ये कि मैंने तकरीबन गिने नहीं है कभी, लेकिन 30 से 40 गाने मैंने रीमिक्स किए होंगे। 90% मेरे गाने सुपरहिट हैं जो मैंने रीमिक्स किए हैं। तो ये जो मलकीत भाई ने बोला कि चलते नहीं हैं क्योंकि मेहनत नहीं करते, तो मैं मेहनत भी करता हूँ और बहुत ज़्यादा चलते हैं। वो चाहे रश्क कमर हो, चाहे सानू एक पल हो, चाहे देखते देखते हो, चाहे लुट गए जो भी आया बिलियन सबसे ज़्यादा फास्ट पार करने वाला गाना है, तो मेरे लगभग सब गाने चले हैं। मैं जब गाने रिक्रिएट करता हूँ तो इस बात की तरफ मैं कभी नहीं जाता कि भाई गाना रिक्रिएट इसलिए करो क्योंकि ये जो पुराने वाले शायर साहब थे इनसे तो लिखा नहीं गया बढ़िया, तो हम दिखाते हैं कैसे लिखा जाता है। ऐसा नहीं है। मेरे रिक्रिएट करने के पहले तो उनको नमन, उनको प्रणाम जिन्होंने लिखा है। मैं उनका एक आध वर्ड लेता हूँ, एक आध वर्ड। मेरे रश्क कमर में एक लाइन को छोड़ के आपको कहीं कोई लाइन ऐसी नहीं मिलेगी जो मैंने वहाँ से ली हो। देखते देखते मैं आपको एक वर्ड छोड़ के दूसरा मिलेगा नहीं कि कहीं से मैंने लिया हो। लुट गए मैं सिर्फ एक लाइन छोड़ के सब कुछ मैंने नया लिखा है। तो मैं उनको ओरिजिनल गानों की तरह अप्रोच करता हूँ। मेरा इसके पीछे मकसद बहुत साफ सुथरा है कि भाई ये गाने कहीं किसी अलमारी में धूल खा रहे हैं क्योंकि वक्त ने इन पे काई जमा दी है, वक्त ने इन पे धूल जमा दी है। अगर इन गानों को मैं वापस निकालूं और इनको मैं आज की बोल भाषा के साथ, आज की वोकेबलरी के साथ, आज की म्यूज़िक के साथ अगर मैं प्रेजेंट कर पाऊँ तो अच्छा है कि लोग नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब का 25-30 साल पुराना गाना अगर दोबारा फिर से गाने लगते हैं तो मैं तो बड़ा अच्छा समझता हूँ इसको। और एक बात मैं आपको और बताऊँ, मुझे याद है टू थाउजेंड सेवनटीन या एटीन में आई थी बादशाहो, वहीं से शुरू हुआ था पूरा किस्सा। मेरे रश्क कमर से ही ज़्यादा खुल के आना शुरू हो गया था कि हम गाने रिक्रिएट करते हैं। मैं बैंकॉक में था, आईफा अवार्ड, तब तक मैं अवार्ड लेता था, बाद में छोड़े। तो आईफा अवार्ड के लिए अनाउंस हुआ और अनाउंस कहा गया for the best award for the best lyrics goes to Manoj Muntashir. मैं स्टेज पे गया, मैंने माइक लेके, वो वीडियो मिल जाएगा आपको, मैंने माइक लेके बोला कि मैं थोड़ा सा इसमें करेक्शन कर दूं, the award for the best lyrics goes to Nusrat Fateh Ali Khan, Fana Bulandshahri and Manoj Muntashir.
और इस वक्त वो दोनों मेरे साथ नहीं हैं, लेकिन मैं इन स्पिरिट उनको अपने साथ ये ट्रॉफी थामे हुए देख रहा हूँ। That is how I have taken it. मैंने अपनी लाइफ में कभी, और जिसने साढ़े सात सौ गाने लिखे हो ना, क्योंकि ये तो अफवाहें आप फैला दें दुनिया में हर तरह की, लेकिन साढ़े सात सौ के ऊपर गाने लिखे हैं, साढ़े सात सौ तो शायद एक साल पहले तक थे। साढ़े सात सौ गानों में पचास साठ गाने ही रिक्रिएशन है, बाकी तो मैंने ओरिजिनल ही लिखे हैं भाई। तो ऐसा नहीं कि मुझे ओरिजिनल लिखना नहीं आता इसलिए मैं रिक्रिएट कर रहा हूँ। रिक्रिएट करने के पीछे मकसद कुछ और होता है, वो सिर्फ उन गानों को रिवाइव करना होता है जो कहीं खो चुके हैं।